भीया सूरदेव, आपने मेरी उपेक्षा करके अपने भक्त सिंधु देथ को अतुल्य शक्तिशाली होने का वर्दान दिया, केंतो इसका परिणाम आपने भी देखा होगा, परमदेव श्री महागणेश के क्रिपा से आज भी मेरा स्वर्ग सुरक्षित है, भविश में अब आप मौन क्यों है सुर्यदेव, क्या आपके भक्त, सिंधु दैत्ति की असरफलता आपको मौन रहने को विवश्कर रही है? भया इंद्र, मुझे अपनी भूल पर पश्रताफ हो रहा है, आज मैं ये समझ सकार के भाई-भाई की मध्य, शत्रुता का परिणाम कभी भी शुब नहीं होता, सत्य तो ये है देवराज, कि मैं सिंधु को वर्दान देने के लिए विवश्क था, यदि तपस्या और आरा अधिना की परंपरा समाप्थ हो जाएगी, जब सत्य की परंपरा का आपको ज्यान है, तो पस्चात आप क्यों हो, वर्दान देते समय मैंने ये नहीं सोचा था देवराज, कि एक असुर अपनी असुरता कभी नहीं छोड़ सकता, सिंधु ने मुझ से वर्दान पाकर, दे करने के लिए मैं व्याकुल था, किन्तु आप से भेट होने के पस्चात, आपके विराठ व्यक्तित से मेरा परिचय हो गया, आपने अपनी भूल मान कर भाई-भाई के संबंदों को और धिड़ कर दिया, मेरा प्रणाम स्विकार कर दिया, देवराज, स्वर्गा अधिपत के होने के कारण स्वर्ग पर आने वाले संकटों से सचेत रहना आपका परम करतव्य है, परन्तु मुझे मेरे कर्तव्यों का भली भाथी ग्यान है अब मैं वही जा रहा हूं जहां मेरा करतव्य मेरी प्रतिकशा कर रहा है मैं जानता हूँ भया इंद्र मैं जानता हूँ इस समय आप देवान तक और नरान तक की तपस्या में बाधा पहुचाने जा रहे हैं परन्तु ये अनुचित है आपका ये प्रयास कभी भी सफल नहीं होगा मैं जानता हूँ कि तुम मेरे स्वर्ग पर अधिकार प्राप्त करने के लिए शिवरादना कर रहे हूँ किन्तु तुम्हारी ये तपस्या में संपूर्ण नहीं होने दूंगा मेरा वज्र प्रहार सदा सदा के लिए तुम्हें नश्ट कर देगा वज्र साथान इंद्र जेश्ट माता दिती अब यहां तुम तो देवताओं के राजा हो इंद्र नीती धर्म और मर्यादा की रक्षा करना तुम्हारा करतब वे है तपस्या रत तपस्वियों की हत्या करने की आग्या क्या तुम्हारा धर्म तुम्हें देता है दुष्ट्रता की ये शिक्षा दुष्ट्र देवताओं को किस नीती शास्त्र ने दी है क्या तुम्हारी माता अधिती ने तुम्हें यही संसकार दिये है प्रश्ण नीती, मर्यादा, धर्म, संसकार का नहीं है माता राजा और उसके राजी के लिए भविश्य में जो संकट बने उसका अंत करना राजा का प्रथम करतव्य है किस करतव्य का स्मर्ण करवा रहे हो तुम, हां? अवसर मिलने पर भी अपने शत्रूं को जीवी छोड़ना क्या उचत है? क्या इस भूल के लिए भविश्य इंद्र को ख्षमा करेगा? भविश्य तुम्हे ख्षमा करे, अत्वा ना करे किन्तु दैत्य माता दिती तुम्हे कदाभी ख्षमा नहीं करेगी आपके ख्षमादान की मुझे आवश्यकता नहीं है माता तेवां नरांतक हमारे शत्रु हृई और शत्रु का अंदत कर देना साशल मताई यदि तुने टकष स्यारत देवांतक और नरांतक पर वज्व प्रहार करने की भूल की तो मैं अपनी परम द्यात्य शक्ति से तुझे इसी समय भस्म कर दोंगी द्यात्य शक्ति प्रकट हो आजर इंदु को भस्म करने के लिए अब तुम्हें निराश होना पड़ेगा द्यात्य शक्ति जो बाताल में रहकर मेरे आदेश की प्रतिक्षा करो कि अपनी मूर्खता को विराम दो देवान तक नरान तक मैंने तुमसे पहले भी कहा था अब फिर कह रही हूं कि शिव आराधना में अपना समय व्यर्थ ना करो शिव तुम्हें कदापी वर्दान नहीं देंगे क्योंकि वे महा गड़ेश के अफ्तार श्री गड़ेश के पिता हैं महा गड़ेश ने पहले ही तुम्हारे लिए भविश्य वानी कर दी थी कि उनका अफ्तार तुम्हारी मिर्थ्यों का कारण बनेगा इंद्र के बज्जिर से तुम्हारे जीवन की रक्षा करने वाली देत्य मता देती ही तुम्हारी शुप चिन तक है उसकी आज्या मान लेने में ही तुम्हारा कल्यान है अपनी तपस्या को विराम दो मूर्खों शिव अराधना का त्याग करो तुम्हारा पीछा कब छोड़ेगा कब मुझे शांती से जीने देगा जेश्ट माता आप भी तो इन दोनों का पीछा नहीं छोड़ रही है मैं तो आपको शांती पहुचाने के लिए प्रयास करता रहता हूँ मैंने आपसे कितनी बार प्राथना की कि आप मेरी माता अदिती के साथ शांती पूर रख रहें पर अदू आपके मन में तो नागिन जैसा क्रोग का विश्ट पर आए बहुत कट उस नागिन जैसे विश्ट के कारण ही आप उन्हा क्रोधित हो रही है अभी भी विलंब नहीं हो आया जेश्ट माता मेरे साथ चलकर आप माता अदिती के आश्रम में सुक पूर्वक निवास करें दोष्ट हठी कर जोग मैं तेरे हठ को भली भाती जानती हूं आज मैं तेरे हठ का उपचार करके रहूंगी अभी अधिती पुत्र इंद्र भी अपनी मूर्खता का फल भोग कर यहां से कायरों की भाती अद्रिश्य हो चुका है अब मैं तुझे तेरे हठ के लिए दंडित करती हूं को तो आपने अपने जीवर का आभूशन बना लिया है मैं तो आपको भविश्य के लिए उचित परामश दे रहा हूं तुने देत्य माता देती को परामश देकर भयानत भूल की है दुष्ट गज्मुख इसके लिए मैं तुझे कदापिक शमा नहीं करूंगी तुम किस-किस को शमा नहीं करोगी देत्य माता? सर्विप पूजय भगवान शिवसे भी तुम द्रेश करती हो इसी कारण इन दोनों को शिव आरादना छोड़ने के लिए गया रही हो परतु यह दोनों शिव आरादना कदापी नहीं छोड़ेंगे इन्हें शिव आराधना छोड़नी ही होगी मेरी आज्या मानकर इन्हें परम पिता ब्रह्म देव जी की आराधना करने ही होगी जेश्ट माता तुम इन्हें तपस्या का त्या करने के लिए उस समय विवश्च कर रही हो जब इनकी तपस्या पूर्णता के निकट है इन्हें वर्दान देने के लिए भगवान शेव यहां पधारने वाले है मेरी बात पानो जेश्ट माता यदि तो भगवान शेव शंकर द्वारा इन्हें वर्दान देते हुए देखना नहीं चाहती तो चलो मेरे साथ आदेती आर्श्रम तु मुझे और क्रोध दिलाने की भूल ना कर महत कट अन्यता मैं अपने क्रोध से द्यत्य शक्ती प्रकट कर तुझे खण मात्र में भस्कर डालूंगी यह वो कुड नहीं है जिसे चीते खा जाए दक्समुत्री दिती श्री महागणेश के अवतार महत कट को भस्क करने की बात कहकर तुम अपने और देत्यों के सर्वनाश के पत्च पर आगे बढ़ रही हो साउधान आगे खोलो देवांतक नरांतक तुम्हारी निष्टा पूर्वक तपस्या ने मुझे यहां आने के लिए विवस्ट कर दिया है देवाथी देव महादेव शिल्शंकर की जय है हम तुम पर प्रसन्न है देवांतक नरांतक अपना इक्षित वरदान मांगों महादेव हम तरे लोग के में पुना देते सामराज्य श्तापित करना चाहते हैं है यह चंदर शिखर हम दानव मानव देवता सभी को अपने आधीन करना चाहते हैं हमें ऐसी महान शक्ति दें जिसे संसार में कोई चुनोती न दे सके गोलेनार यह तो वर्दान में संसार की कोई भी शक्ति और रभव छोड़ना नहीं चाहते यह चाहते हैं कि वर्दान पाने के पश्चत इनके अत्रिग सभी निर्बल दीन हीन होकर रह जाएं क्या इन्हे असरे दूंधे बर्दान में भी बाधा पहुचा रहा है तेरह ये साहस धिती ऑफने अम्यार नहीं दिया महादेव देवान तक नरां तक हम तुम्हारी तपश्या से प्रसंऩ है परन्तु तुम्हें ऐसा कोई वर्दान नहीं देंगे जिससे संसार के सामने संकट जन्म ले तुम्हें तुम्हारी तपस्या का फल अवश्य मिलेगा कह दो इनसे हमने जो मांगा है हमें वहीं चाहिए इससे कम हम कुछ नहीं लेंगे अन्य था आप हमें वर्दान दिये बिना ही यहां से लौट जाएं ऐसा न कहो जेश्ट माता आपके कारण इन्हें कुछ भी प्राप्त नहीं होगा और निराश होकर यह दोनों अपने प्राण त्याग देंगे देवानतक नरांतक आशुतyorsun भगवांशी तुबहें जोभी वर्दान देंगे वह तुम्हारे हीट में होने के साथ ही श्रेष्ट होगा तुम डोनों इनसे प्रार्थंका करो कि हमें निराशना करें gir योग्य हो वहमें प्रदान करें हम तुम्हें निराश नहीं करेंगे देवान तक नरान तक और नहीं तुम्हारे प्रती कोई अन्याय करेंगे। हम तुम्हें अतुल्य असुर शक्ती के साथ एक्षानुसार रूप बदलने, असुर से ना प्रकट करने का वर्दान देते हैं। वत्स नरांतक, आज्या महाधेव, तुम्हारा अधिकार प्रित्वी लोग पर रहेगा। देवान तक तुम स्वर्ग के अधिपति बनोगे, परन्तु ध्यान रहे। यदि तुमने ऐसा कोई अन्याय और अत्याचार का आश्र लिया, तो तुम संधार के बात्र बन जाओगे अरे मूर्खो, कम से कम शिव शंकर से अमर्ता का वर्दान तो मांग लो, यदि अमर्ता का वर्दान ना मिले, तो कठेन मृत्यों का वर्दान मांग लो, असु दोष, यदि आप हम पर प्रसंद है, तो हमें ऐसा वर्दान दें, कि हमें डेवता, दानव, मानव, तृदेव और तरिदेवियों में कोई ना मार सके यदि आप हमें वर्दान दे तो हम सदा आपकी महिमा का गुणगान करें का थास्तो अधिक चतुराई दिखाने का परिणाम ऐसा ही होता है देत्य माता अर्थात परम देव श्री महागडेश दानव मानव देवता और तरिदेवों में तो नहीं आते अब उनके अवतारों के हाथ हो इनकी मृत्यू का मार्ग तो सरल हो गया ना अभी भी समय है जेश्च माता आप मेरे साथ अधिती आश्रम चले दोष्ट गजवुक तू मुझे बार बार अधिती आश्रम चलने को कहकर मेरा अपमान कर रहा है अब आप चलना ही नहीं चाहती तो मैं यहां रुक कर क्या करूंगा भगवान शेव आपके चित को शांती दे स्वैंभी अध्रेश्य हो गया अन्य था मेरा क्रोध उसे उचे दंड देता है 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 हमें इसी समय देट गुरू के पास चलना चाहिए अवश्य इस शुक्रा शुक्राचारे की मूर्खता के कारण ही देत्य जाती को भयान खानी हुई है यदि तुम दोनों शिव आराधना ना करते तो मैं तुम्हें ब्रह्माजी से अमर्ता का बर्दान दिलवाती अब इस शुक्राचारे को प्रताडित करना ही होगा चलो शेवाय नमहा ओम ओम देवाधि देवाय नमहा ओम देवाधि देवाय नमहा है अशितोष भगवान शिव शंकर देवन्तक और डरंतक ने आपके आराधना करते हुए कठोर तपस्या की है अब आप उन्हें इच्छित वर्दान दें यही मेरी आपसे विनम्र प्रार्थना है आपके आराध्यशिव शंकर ने देवान्तक और नरांतक की कठोर तपस्या को अंद देखा करके उन्हें अन्मना और अधूरा सा वर्दान दे दिया है देवान्तक और नरांतक हम तुम्हारी तपस्या से प्रसन्य है परन्तु हम तुम्हें ऐसा कोई वर्दान नहीं देंगे जिससे संसार के सामने संकट जन्में तुम्हें तुम्हारी तपस्या का फल अवश्य मिलेगा परन्तु ध्यान रहें यदि तुमने ऐसा कोई अन्याय और अत्याचार का आश्रण लिया तो तुम संधार के पात्र बन जाओ को देत्यों के आराध्य बनने का धोंग करने वाले शिव नहीं चाहते कि देत्यों का उत्कर्श हो विदेत्य सामराज्य को तीनों लोकों में स्थापित होते देखना नहीं चाहते और इसके दोशी इसके दोशी आप हैं शुक्राचारे आप अपनी शिव भक्ति के कारण आप दैतियों को शिव अराधना का परामर्ष देकर उन्हें भ्रमित करते हैं भ्रमित अपना दोश दूसरे के मस्तक पे मड़ देना आपका स्वभाव बन गया है दैतिमाता देवान तक और नरान तक महादेव से चिद भरदान अवश्य प्राप करते हैं परन्तों आपकी उपस्थिती ने शिव को प्रोधित कर दिया हैं आपके कारण दैतियों की भैर खानी हु आप अपने शमादान की चिंता करें शुक्राचारे अब वो दिन दूर नहीं जब भोले भाले असुर और दैते अपने दैते गुरु को दैतियों का बैरी समझने लगें आपकी प्रेरणा से ये कपोल कल्पित असक्त्य यदि प्रसारित हो भी गया तो सत्य के एक ही जटक से वह चर्मराकर ढह जाएगा तो दैतियों के सच्चे हिद्चित्तक है दैतियों जाति का उतकर्ष और कल्यान यहीं मेरे जीवन का एक मात्र उत्देश है